इस जो आज टॉपिक करेंगे ना, इसमें से 10 नंबर तक का मिनिमम 5 और मैक्सिमम 10 नंबर का सवाल पूछा जाएगा। और देखो corporate accounting में बहुत सारे कॉन्सेप्ट, मैं आसान नहीं कहूँगा, मुश्किल है, लेकिन अगर आप स्ट्रेटेजी अच्छे से बना लो ना कि ये ये टॉपिक्स आसान आसान वाले हम करके जाएंगे और अच्छे से करेंगे तो मुश्किल नहीं है। आपने जैसे valuation of shares, valuation of goodwill और लास्ट क्लास में भी हमने एक चैप्टर कवर किया था अंडरराइटर, और आज भी जो कवर करने वाले हैं आप देखोगे तो इतना मुश्किल नहीं है। आपको सेलेक्टिव और स्ट्रेटेजी बनाना पड़ेगा। तो आज हम करेंगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की सीरीज। हमारे सिलेबस में बेसिकली तीन अकाउंटिंग, वैसे तो हमारे सिलेबस में पांच अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो जाता है, एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री जो कि कैश फ्लो है, तो हम कभी भी अपने लाइफ में ना कैश फ्लो को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को मान के ही नहीं पढ़ते, नॉर्मली हम कैश फ्लो कर लेते हैं। एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर्टीन जो कि एमेलगमेशन है, वो भी हम एक चैप्टर मान के करते हैं, एएस मान के नहीं करते हैं। अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमारा ट्वेंटी होने जा रहा है जो कि इक्विटी शेयर का है, eps earning per share. इसके बाद एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेवनटीन है और एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नाइनटीन है। ये अलग-अलग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है जिसमें से हम आज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जिसको एएस कहेंगे, एएस कौन सा करने जा रहे हैं sir, twenty, most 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 important. चाहे बच्चा कुछ भी पढ़ रहा हो, सीए, सीएस, सीएफए कुछ भी कर रहा हो, इसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है एग्जामिनर के तरीके से। सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को करने से पहले हमें कुछ बेसिक बेसिक चीजों को समझ लेना चाहिए और कुछ बेसिक बेसिक चीजों पे बात कर लेना चाहिए। सर ये अकाउंटिंग डील करता है किसमें सर, ये अकाउंटिंग डील करता है earning per share, और जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में अभी के बाद बोलने वाले हैं EPS. Sir earning per share निकलता कैसे है उसका भी एक हम पहले देख लेते हैं, क्योंकि जनरली बहुत बच्चों को पता होता है, बहुत बच्चों को नहीं पता होता, तो हम बिल्कुल बेसिक और जितने क्वेश्चन आपकी किताब में, जितने क्वेश्चन टेन ईयर में सारा कर लेंगे, इससे बाहर आने के मतलब जो मैं टॉपिक इसके अंदर करा दूंगा ना, मान के चलो इससे बाहर एग्जामिनर पूछ है ही नहीं, बाहर तो पूछेगा क्या, मैं पूरा ही करा दूंगा। मैं हर बार बोलता हूं कि भाई इससे बाहर नहीं आएगा, इसका मतलब क्या होता है, जब मैं पूरा चैप्टर अच्छे से ही करा दूं तो बाहर का मतलब ही नहीं है।
देखिए सबसे पहले पता है क्या होता है हमारा, कुछ मैं एक स्टेटमेंट बना रहा हूं, इनकम स्टेटमेंट। आपका सबसे पहले क्या होता है, सेल्स होता है ना। मैं एक एग्जांपल लेता जाऊंगा, मान लेते हैं सेल्स हम 5 लाख। इसके बाद इसमें से माइनस क्या कर देते हैं सारा हम वेरिएबल कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट। मैं मान लेता हूं टोटल कॉस्ट 2 लाख। टोटल कॉस्ट का मतलब यहां पे फिक्स कॉस्ट भी हो गया और वेरिएबल कॉस्ट भी हो गया। तो हमारा जो ये माइनस करने के बाद आता है ना, earning before interest and tax, इसे ईबीआईटी के नाम से जानते हो और बिजनेस स्टडी में आपने ईबीआई के नाम से ईबीआईटी पढ़ा हुआ है, ऐसा नहीं है कि नई बात होगी आपके लिए। और इसको हम पीबीआईटी भी बोलते हैं, earning before interest and tax बोल लो या profit before interest and tax बोल लो, जो कि हमारा कितना निकल के आ रहा है साहब, 3 लाख। अब इसमें से हम क्या माइनस करते हैं, सबसे पहले इंटरेस्ट। सपोज करो मैंने मान लिया कि मेरा 10% लोन था और 1 लाख या 10 लाख रुपए का, तो इंटरेस्ट बताओ कितना होगा, इस 10 लाख पे 10% होगा, दैट इज बचा कितना। अब इसमें से आई हट गया भाई साहब, क्या बच गया, ईबीटी। आई तो उड़ गया, क्यों, आई तो हमने माइनस कर दिया, आई स्टैंड फॉर इंटरेस्ट। अब हम इसमें से क्या माइनस करेंगे, लेस कर देंगे सर टैक्स। सपोज करो टैक्स का रेट है 50% और 50% के हिसाब से कितना आ रहा है, 1 लाख। किसका 50% सर, 2 लाख रुपए का 50%। अब जो हमारा माइनस करके आया दैट इज क्या आया हमारा, 1 लाख। इसमें से बी हटा के ए कर दो, यानी ये हो गया EAT, earning after tax, earning after tax. अब ये पैसा जो अर्निंग आफ्टर टैक्स है, अर्निंग आफ्टर टैक्स है ईएटी, इस पे अधिकार किसका है, इस पे अधिकार दो लोगों का है। नंबर 1 जो कि हमारे, अ, क्वेश्चंस के अंदर कितना आ गया, 1 लाख। इसके ऊपर दो लोगों का राइट होता है। सर दो पर्सन कौन कौन है, number 1 preference share capital का, उसके बाद बचा तो इक्विटी शेयर कैपिटल का। मान लो मैंने सवाल में आपको दे दिया मेरा 10% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है 5 लाख का, तो इसका डिविडेंड होगा, ये डिविडेंड, तो डिविडेंड कितना होगा, दैट इज 50,000। तो सर इक्विटी शेयर होल्डर के पल्ले, इक्विटी शेयर होल्डर के हिस्से, इक्विटी शेयर होल्डर के लिए कितना बचा, सिंपल सी बात है, कितना बचा, 50,000। मैं सिंपल बोल सकता हूं, इसके बाद माइनस करेंगे प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड, दैट इज आपने बताया सर 50,000, और ये पैसा जो बता इक्विटी शेयर, और वो कितना बच गया? पचास हजार। मैंने ऐसा एग्जांपल लिया कि फिफ्टी फिफ्टी में आपको जल्दी समझ में आ जाए। सर अब ये इक्विटी शेयर होल्डर जो है, अब अगर मैं बात करूँ कि मेरा number of equity share, number of equity share मान लेते हैं दस हजार है, तो ईपीएस क्या होगा? हर शेयर होल्डर के हक में आज कंपनी बिक भी जाए, मैं बिकने की बात कर रहा हूँ, आज कंपनी अगर प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर दे तो हर शेयर होल्डर के हक में कितना आएगा? तो सर earning per share जानना चाहते हो आप? यस, यानी पचास हजार इक्विटी शेयर तुम्हारे हिस्से की बात है, और कितने लोगों में बांट दिए जाएँगे? कितने पर्सन है यहाँ पे? दस हजार, दस हजार लोगों में। इसका मतलब सर हर किसी शेयर होल्डर के हिस्से में कितना आएगा? पाँच रुपए। इसे बोलते हैं earning per share ईपीएस। समझ में आई बात? इसको क्या बोलेंगे? Earning per share that is EPS. पहले यहाँ तक बताओ, ये सारी बातें जितनी भी करिए ये कहीं ना कहीं बारहवीं में भी आपने कहीं ना कहीं थोड़ा पॉइंट कंसीडर किया होगा रेशो वाले चैप्टर के अंदर, और कहीं ना कहीं बिजनेस स्टडी के अंदर भी एक आता था चैप्टर, कैपिटल, अ, बजटिंग के अंदर भी ये पॉइंट आता था, और आप यहाँ भी देख रहे हो। जिसने नहीं भी करा भैया, पहले साइंस लिया हो आर्ट्स लिया हो, मैटर नहीं करता, ये चीजें आपको समझ में आ गई तो बताइए, फिर आगे बढ़े हम। बताइए ये समझ में आ गया, क्लियर है? तो ईपीएस का फॉर्मूला क्या हो गया सर? ईपीएस का फॉर्मूला अगर देखा जाए, अभी तक हम पढ़ते आए थे बचपन से, EPS is equal to profit for equity divided by number of share. Formula बन गया ना। ये अभी तक जो पढ़ते आए थे ना, ACCOUNTING STANDRAD 20 बोलते हैं बच्चों, जो आपने अभी तक पढ़ा ये गलत पढ़ा है। इसके अंदर हम थोड़ा करेक्शन करेंगे, क्योंकि, क्योंकि ये प्रॉफिट जो है ये पूरे साल का है, पूरे साल का प्रॉफिट है, और नीचे जो शेयर्स है ये साल के लास्ट डेट का है, लास्ट डेट, तो ये गड़बड़ हो गई। आपको नंबर ऑफ शेयर्स वो ढूँढने होंगे जो पूरे साल में समान रहा हो, क्योंकि प्रॉफिट पूरे साल का है, सेम नंबर ऑफ शेयर्स पूरे साल का होगा। तो थोड़ा सा इसमें चेंजेस करेंगे, बिल्कुल सही है, यही हम, अ, कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे। तो सर ईपीएस यानी ईपीएस, और इसको कौन समझाता है हमें? AS20। AS20 कहता है भाई साहब ईपीएस अगर सीखना है तो आपको दो बातें सीखनी होगी, एक बेसिक, बेसिक ईपीएस है, बेसिक ईपीएस, दूसरा sir diluted, diluted, diluted EPS. अरे ठीक है, मैं डिफरेंट डिफरेंट केसेस लेके करवाता रहूँगा, अपने एग्जाम्पल कराता रहूँगा। लास्ट के बुक के मैं सारे क्वेश्चन या कुछ एक मैं समझा दूँगा, फिर बुक के क्वेश्चन कर लेंगे। सर डायल्यूटिव बेसिक ईपीएस क्या होता है, इसका फॉर्मूला थोड़ा बदल गया। हम पहले ये वाला पूरा पोर्शन करेंगे, ये करेंगे, दोनों पार्ट करते ही हमारा टॉपिक खत्म और AS20 खत्म हो जाएगा। बेसिक क्या कहता है, ये कहता है सर प्रॉफिट, और सर सिर्फ मैं प्रॉफिट लिख रहा हूं तो आप समझदार हो कौन से वाला प्रॉफिट होगा, उस प्रॉफिट में से इंटरेस्ट भी माइनस होना चाहिए, टैक्स भी माइनस होना चाहिए और प्रेफरेंस डिविडेंड भी माइनस होने के बाद वाला होना चाहिए। तो profit divided by weighted average, weighted average equity share, यानी sir weighted average equity share. Okay sir, weighted average equity share कैसे निकालते हैं, मेन मुद्दा ये है। इसके अंदर भी कुछ केसेस हैं। मेजरली प्रॉफिट में आपको कुछ नहीं सीखना, प्रॉफिट एग्जामिनर निकाल के देगा, आपको हर बार सीखना होगा वेटेड एवरेज इक्विटी शेयर। अब वेटेड एवरेज इक्विटी शेयर में केस नंबर वन, हम्म, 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 या एग्जाम्पल नंबर वन, या केस ही कर लेते हैं, आराम से करेंगे। चलिए case number one, case number one sir, when no information given, कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं है भाई साहब, मतलब मैं एग्जाम्पल भी लेता जाऊँगा। एग्जाम्पल मान लेते हैं आपको दे दिया प्रॉफिट दो लाख और एक चार दो हजार बाईस को इक्विटी शेयर दस हजार, calculate EPS, calculate EPS. Sir EPS क्या निकलेगा, profit divided by weighted average equity share, EPS का। सर हमारे एग्जाम्पल के अंदर प्रॉफिट क्या है, profit is sir weighted average कितने हैं सर, दस हजार। वेटेड एवरेज निकालने का मतलब है कि आप ये पता करिए कि दस हजार क्या पूरे साल रहा है बिजनेस के अंदर, हाँ जी हाँ, तो बारह बटे बारह वही आ जाना है।
वेट देंगे इसको। अभी देखते जाइएगा, आपको समझ में आएगा। बाकी बारह बटे बारह करोगे तो वही रहने वाला है। तो यहाँ पे ईपीएस क्या आ जाएगा हमारा? बीस रुपए। समझ में आया केस नंबर वन? आ जाइए केस नंबर टू। जब आपके पास डिफरेंट क्लास के शेयर्स होंगे, डिफरेंट क्लास मतलब अलग अलग दो कैटेगरी के शेयर्स होंगे, या जब आपने बिटवीन इशू किए होंगे कभी। केस नंबर टू, और इन सभी को अगर आपने अच्छे से नोट कर लिया ना तो कोई क्वेश्चन है ही नहीं जो कि ना हो। प्रॉफिट दो लाख, एक चार <clears throat> दो हजार बाईस को इक्विटी शेयर नंबर बीस हजार, ये इक्विटी शेयर नंबर लिख रहा हूं मैं, अमाउंट नहीं लिख रहा। इसने फ्रेश इशू कर दिया भाई साहब, फ्रेश इशू, फ्रेश इशू तो साल के बीच में किया, कब किया सर? तीस नौ दो हजार बाईस। कितने किए? दस हजार। कितने कर दिए? दस हजार। कैलकुलेट ईपीएस, क्योंकि मैं समझाऊंगा ना समझ में ही नहीं आता बच्चों को, कितना मर्जी समझा लो, तो बेटर है कि मैं एग्जाम्पल ले लूंगा ना तो पता चल जाएगा हाँ इसका मतलब ये है, सिंपल सी बात। और मेरा एंड ऑफ द मेरा मोटिव क्या है कि आपको समझाना, चाहे कैसे भी समझाएं। ईपीएस क्या कहेगा? ईपीएस प्रॉफिट डिवाइडेड बाय बताओ weighted average equity share. Sir profit क्या है? दो lakh. Weighted average of equity share क्या है? पहला जो था बीस हजार वो पूरे साल था बारह बटे बारह प्लस सर ये जो दस हजार है क्या ये पूरे साल ऑर्गेनाइजेशन में रहा है? नहीं। कितना रहेगा? इस दिन इशू किया तो इसके बाद आगे रहने वाला है, तो इसका मतलब छह महीने, सितंबर तीस सितंबर का अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, छह महीने, तो इसका मतलब सर दस हजार इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व। चलिए फटाफट आंसर बता देते हैं। आंसर क्या आएगा? पांच पंद्रह, तो आ जाएगा दो लाख डिवाइडेड बाय ये तो बीस हजार रहेगा और ये हो जाएगा पांच हजार, पांच ही होगा ना? अच्छा आठ बता रहे हो आंसर, ओके एट। समझ में आया? कोई दिक्कत यहां तक? तो वेटेड एवरेज समझ रहे हो, जितने दिनों का शेयर था उसके हिसाब से हमने क्या कर दिया, वेट। अब आ जाते हैं एक और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर थ्री, एग्जाम्पल या केस नंबर थ्री।
प्रॉफिट पचास हजार, एक चार दो हजार बाईस को इक्विटी शेयर पांच हजार और एक चार दो हजार बाईस को ही इक्विटी शेयर पंद्रह हजार, ये at the rate ten rupees each, ये at the rate hundred rupees each. यानी हमारे शेयर्स के क्लास चेंज हो गए। हमने करा था ना वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स में क्लास ऑफ शेयर्स चेंज हो जाते थे अलग अलग, तो क्लास चेंज हो गए। अब कैसे वेटेज निकाला जाएगा देख लेते हैं फटाफट से। EPS profit divided by weighted average equity share. साहब प्रॉफिट कितना? पचास हजार। ये भी एक चार को, ये भी एक चार को है। अब हम अगर वेट निकाले नंबर ऑफ इक्विटी शेयर का ऐसे सिचुएशन में, तो हम ऐसा कर सकते हैं, बड़ी सिंपल सी बात है, टोटल अमाउंट ले लेते हैं, total value divided by total number. Total value कितना आएगा सर? दस रुपए के हिसाब से पचास हजार और सौ रुपए के हिसाब से डेढ़ लाख प्लस डेढ़ लाख। टोटल नंबर कितने हो गए? पंद्रह और बीस हजार, है कि नहीं? तो कितने आ गए? डेढ़ लाख, डेढ़ लाख आएगा, पंद्रह लाख आएगा, पंद्रह लाख, एक जीरो कम कर देते हैं, चलो अब ठीक है, डेढ़ लाख तो कितने आ जाएंगे आपके? डेढ़ लाख शेयर्स हैं, या फिर या फिर या फिर इसको हम, चलिए एक शेयर का वैल्यू अगर हम निकाल लेते हैं तो डेढ़ लाख डिवाइडेड बाय बीस, तीन रुपए, तीन रुपए हिसाब से ये क्या वो तो चलिए मैं कुछ और देख रहा हूं, दो लाख लीजिए, मैं दूसरे तरीके से कर लेता हूं सर। दो लाख इसका, क्योंकि ये लॉन्ग ना पड़ जाए, बस ये सोच रहा हूँ। दो लाख डिवाइडेड बाय आपका आ जाएगा बीस हज़ार, यानी दस रुपये, दस रुपये के हिसाब से आ जाएगा दस रुपये, दस रुपये। चलिए इसको दूसरे तरीके से समझ लेते हैं, ठीक है, ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। पहला पांच हजार इंटू में बारह बटे में प्लस पंद्रह सौ, ये भी कितने टाइम रहा पूरे, लेकिन ये दस वाला ये सौ वाला है। तो अगर मैं इसको दस से डिवाइड कर दूं अगर मैं 10 से, क्योंकि इसकी वैल्यू कितनी है, ज्यादा है, अगर मैं इसको 10 से डिवाइड कर दूं तो हमारे इक्विवेलेंट आ जाएगा दोनों, क्योंकि ये नंबर जो है, या फिर या फिर या फिर दूसरा तरीका है, दूसरा तरीका है, मैं और इसका, हम इसके डिविडेंड को ना रेशियो में बांट देते हैं, रेशियो में। हम्म, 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 हम्म। रेशियो दिया नहीं मैंने, चलो ऐसा ही कर लेते हैं, ठीक है ठीक है। डिवाइडेड बाय, या मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा बदल देता हूं, मैं कर देता हूं at the rate 5 paid up, ठीक है, ये वाला कर देता हूं। दूसरा वाला जो fully paid up different class shares है वो मैं अलग से सबसे लास्ट में ले लूंगा, ठीक है, क्लियर क्लियर। चलिए सर, हमारा सवाल क्या है सर? सर सवाल है हमारे पास दो तरीके के शेयर्स हैं, एक शेयर्स ने क्या करा, पूरे 10 रुपए पेमेंट कर रखा है, और एक शेयर ने कितना पेमेंट कर रखा है, 5 रुपए। 5 रुपए बोले तो कितने परसेंट, 50%। तो अब देखिए कैसे निकलेगा, 50,000 डिवाइडेड बाय 5,000 वालों ने पूरे दे रखे हैं तो 12 बटे में 12 प्लस 1500 इंटू में 12 महीने था पूरे 12 बटे 12। लेकिन सर ये तो 5 रुपए पेड है, किसमें से 5 रुपए पेड है, 5 बटे 10, यानी 10 में से कितना पेमेंट है, यहां पे 10 में से कितना पेमेंट है, 10, तो 10 बटे 10 करोगे तो कितना आ जाएगा, वही आना है, इसलिए यहां पे ले लिया हमने। तो इसका मतलब सर ये क्या आ जाएगा, 5000 डिवाइडेड बाय कितने हो गए, 5000 और 75, 5750 निकालिए पहले आप देखिए फटाफट से, 5750 दैट इज 8.69, ये देखिए क्लियर है। इसकी जगह मैं ये भी कह सकता था कि पेड अप 50%, तो मैं यहां पे क्या करता, 5/10 की जगह पे 50% भी कर सकता था। तो अभी कितने केसेस देख लिए सर? एक तो सिंपल कुछ नहीं बोला तो वही वैल्यू से डिवाइड कर दो, जब कुछ नहीं बोला हो तो जो इक्विटी शेयर दे रखा है वही कौन सा है, वेटेड एवरेज। और जब हमारे पास दूसरा केस क्या देख लिया, जब बीच में फ्रेश इशू होगा तो जो बीच में फ्रेश इशू हो रहा है उसको उस टाइम के हिसाब से वेटेज करना था, जैसे मैंने 30 सितंबर को किया है तो इस हिसाब से हो गया। तीसरा केस क्या देखा, जब एक फुल्ली पेड अप शेयर्स था और एक पार्टली पेड अप शेयर्स था तो कैसे करना था। क्लियर है यहां तक? अगला पॉइंट, अगला बोनस शेयर जब आ जाए, जब बोनस शेयर आ जाए तब कैसे करेंगे? बोनस शेयर भी देते हैं या नहीं देते? आपने तो चैप्टर भी पढ़ लिया बोनस शेयर। तो बोनस शेयर देते हैं, तो बोनस शेयर में क्या होता है कि जो हम शेयर्स मानते हैं जो इशू किया गया है वो बिगनिंग, जिस दिन से ओरिजिनल शेयर होगा उसी दिन से हम मानेंगे कि वो इशू किया गया है। चलिए सर <coughs> इसके दो एग्जाम्पल लेंगे। एग्जाम्पल नंबर वन, प्रॉफिट एक लाख, एक चार दो हजार बाईस में, नंबर ऑफ शेयर्स दस हजार, तीस नौ दो हजार बाईस में हमने बोनस इशू किया। कैसे sir? One is to one. One is to one का मतलब क्या होता है? एक के बदले एक। कब दिया हमने बोनस? तीस नौ। Calculate EPS. Okay sir, EPS तो earning per share कैसे निकलेगा sir? Profit divided by, divided by weighted average equity shares. Sir profit क्या है? एक lakh. Sir weighted average equity share ये पूरे साल रहा, और ये कितने महीने? बोनस शेयर हमने इस डेट दिया है, बोनस शेयर किस डेट पे दिया? सितंबर। तो आप देखोगे बोनस शेयर सितंबर तो छह महीने ही होते हैं, लेकिन बोला गया है AS20 के अंदर भैया बोनस शेयर तो आप इसी के ऊपर दे रहे हो, तो इसका मतलब हम मान लेंगे कि बोनस शेयर आपका स्टार्टिंग से चला आ रहा है, ऐसा नहीं कि आज की बात है। ये बोनस शेयर कब से मान लोगे? तो बोनस शेयर जो आपको मिला है कितना मिला है? वन इस टू वन का मतलब बोनस शेयर की बात करें तो बोनस शेयर्स भी कितने निकल के आएंगे? दस हजार। तो इस दस हजार को भी आपको मानना पड़ेगा शुरू से ही बारह बटे बारह। शुरू से मतलब जिस दिन से इसका, जो दिन इसका तय हुआ है उसी दिन से मानना पड़ेगा आपको। ठीक है, क्लियर? तो चलिए आ जाइए, क्या आया हमारा? एक लाख डिवाइडेड बाय दस और दस बीस हजार, ईपीएस पांच रुपए। एग्जाम्पल नंबर इसी का टू, प्रॉफिट एक लाख सर एक दस दो हजार बाईस में शेयर्स आउटस्टैंडिंग जो था वो था पांच हजार, बोनस एक तीन दो हजार तेईस में, बोनस जो था एक तीन दो हजार तेईस में जो कि कितना था <coughs> वन इज टू वन कर लिया। अब निकालना है हमें ईपीएस। सर बार बार फॉर्मूले लिखने की जरूरत नहीं है, ईपीएस क्या आएगा बताइए साहब? ईपीएस क्या आएगा? एक लाख डिवाइडेड बाय पाँच हजार। सर ये इस डेट पे था तो इसका वेटेड कैसे निकालेंगे, छह बटे में बारह, हाँ या ना। अब बोनस शेयर मिला है, बोनस शेयर्स भी कितना मिला है हमारा, हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से तो पाँच हजार ही होगा। वन इस टू वन का मतलब एक के बदले एक, तो पहले कितना था पाँच हजार, जिसके पास पाँच हजार था उसको कितने मिल गए होंगे, पाँच हजार मिल गए होंगे। जिसके पास पाँच हजार था उसको टोटल पाँच हजार मिल गए होंगे। तो इस बोनस शेयर्स को हम कब से मानेंगे इशू था, जिस दिन से ओरिजिनल शेयर था उसी दिन से बोनस शेयर को मान लिया जाएगा। तो ओरिजिनल शेयर किस दिन से था सर, तो बोनस शेयर्स भी मान लिया जाएगा। समझ में आया? तो एक लाख डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय, आप इस क्वेश्चंस को देख रहे हो ना, सिर्फ इतने इतने से क्वेश्चंस आएँगे आपके पाँच नंबर के, सिर्फ ये सॉल्व करना है, इसमें कुछ है ही नहीं कि आगे कुछ करने वाले हैं, बस आपसे ईपीएस पूछा जाएगा। बताइए यहाँ तक किसी बच्चे को कोई डाउट? जितने बच्चे लाइव में फटाफट बता दे, किसी को कोई डाउट? किसी को कोई डाउट? मैंने बोला जिस दिन हमारा पुराना शेयर जिस पे बोनस मिलेगा, जिस डेट पे वो होगा उसी डेट से मानना होगा। ठीक है, क्लियर हो गया bonus. Buy back of shares, sir buy back of shares का मतलब क्या होता है? आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है, अपने शेयर को खुद ही खरीद लेना। मान लो प्रॉफिट एक लाख, एक चार दो हजार बाईस में दस हजार, फ्रेश इशू, फ्रेश इशू तीस नौ दो हजार बाईस, दो हजार, बाय बैक, बाय बैक एक एक दो हजार तेईस, ठीक है, बोनस अभी डाला नहीं इसमें, ठीक है। चलिए ईपीएस निकालिए सर। ईपीएस एक लाख डिवाइडेड बाय, ये शुरू से है तो क्या लिखें, दस हजार डिवाइडेड बाय इंटू बारह बटे प्लस, ये कब हुआ तीस नौ को, तो कितने महीने के लिए, तो दो हजार इंटू में बारह बटे में छह बटे बारह, six by twelve. Buy back में हमारे शेयर्स क्या होते हैं, घट जाते हैं तो माइनस, तो क्या करेंगे माइनस कितने, एक हजार डिवाइडेड बाय बारह तो रहेगा, लेकिन एक एक को है तो एक एक से आगे कितना जाएगा, तीन, तीन महीने। सॉल्व कर लीजिए, एक हजार आ जाएगा और चार ढाई सौ, बारह सौ पचास प्लस दस हजार, एक ग्यारह दो सौ पचास, एक लाख ग्यारह दो सौ पचास। कैलकुलेशन आप कर सकते हैं अपने आप ही। ये आ गया एट पॉइंट, बताइए समझ में आया?